ग्यान संसकार मंदिर विधी शिविर श्री तारं तरं दिगंबर जैन चैत्याले अशोका गार्डन भूपाल में दिनांग 30 अप्रेल से 6 माई तक पाठशाला समीती एवं सद्भावना महिला मंदल के आयोजन में सकल तारं समाज के सहयोग से सुबह और शाम लग रहा है जिसमें पंडित सचन शास्त्री द्वारा इस शिविर के माध्यम से तारं पंद की पूझा मंदर विधी का अर्थ शुध वांचन और जैन धर्म तारं पंद के ज्यान वसंसकार शिविर अर्थियों को दिये जा रहे ह इस शिविर में बच्चे, महिलाएं एवं पुरुष बहुत उत्साह पूर्वग भाग ले रहे हैं इस शिविर में तारं समाज के मंत्री प्रवीन पंदित अशोग, श्रीमती मीना, श्वेता, रोपाली, रश्मी, संगीता, पुश्पा, आदी का विशेश सहयोग इस शिविर में पूरी समाज में, हर लगर में, कम से कम एक एक जगे को ये सिविर आइजिस है, और इस शिविर का उपके बच्चों को संस्कार देने का है, वो गुरुदेलों से भी सच्छा दे रहे हैं, उनसे भी ये सार दोज है, पुर्ण मना अकि एक ज़िखें को मान के को हैं, मान के को हैं, अगर मानना अलग बात है और जानना अलग मान के, अम परवपरा से हीं किarden, व्हारी परवपरा है मान को, अगर हम जाने इस शिक्षण हमारे असन शिक्षण दूर्स, 20 कीचारे लोग 3 आएदे नीं को दे रहे कि यान संसकार मंदिर्वीदी सिविर का आयोजिया जो असुका गाड़न किया नहीं तीश तारिक से शे महीं तक अभी अन्वरत रूप से चल रहा है इसमें सब्सकार मंदिर्वीदी को इतनी गहराई से समझाया है और इसने गहराई सुमेटिक माज मुझे लगँ लाए कि मंदिर्वीदी में कितना मरम छुपा है चारो और नियोगों का समा में कैसे इस मंदिर्वीदी में हैं कैसे सटाथ अस्यक्न की पूरती होती है कैसे आदिनास अफ़ान के समोसरण और गूत्तार वैनतिवियर जी जी की चर्चा आई ऐसे बहुत ही मंद्रविदी में इतना थ्यास बरा है इतना हमारे जीवन को सिदाटे की कला छपी हुई है हम सभी इस मंद्रविदी को सुनकर समझकर रिवतें क्यांकर है और जो हमें गुरुमा राजी ने राश्ता बताया है उनकी देशना में गरणकर उसमार उपर चले हम सभी जीओं को कल्यारों कमता है और ऐसे सिविर का आई जल हमेज़ा होते रहना चाहिए इस में खरणकर आइंस सभी जीओं सभ जिन देशना गरण करें। आवना है, सभी को जैजनेंद जैतार।